नमस्कार दोस्तों, फाइनली टेलीकॉम के तरफ से आपको बिग ऑफर देखने के लिए मिलते हैं। एक तो आईपीएल सीजन है उसकी वजह से, और दूसरा होली है तो उस फेस्टिवल को भी पूरी तरीके से टेलीकॉम कंपनियां एंजॉय कर रही हैं, वो एयरटेल हो, वीआई हो या जियो हो। लेकिन मैं बीएसएनएल की बात बिल्कुल नहीं करूंगा क्योंकि उसका इंटरनेट चलता ही नहीं है। आज की डेट में भी थ्री जी, पता है कितनी मुश्किल होती है कि यूपीआई पेमेंट करने के लिए मुझे कितना बड़ा डिफिकल्ट <laughs> डिसीजन लेना होता है, क्या मुझे कैश में पेमेंट करना पड़ेगी, बहुत बार ये भी सोचना पड़ता है। तो ऐसी तो कंडीशन है बीएसएनएल की, स्पेशली मेरी सिटी के अंदर। और मेरी सिटी मैं बात करूं तो मेन सेंटर की बात कर रहा हूं, आउटसाइडर की भी बात नहीं कर रहा हूं, तो वहां पे थ्री जी सर्विस है। बट बैक ऑन आते हैं, एयरटेल ने कुछ नए रिचार्ज लेके आए हैं और कुछ पुराने रिचार्ज को दोबारा से पॉलिश करके आपके लिए प्रेजेंट करा है। लेकिन क्या आपको बेनिफिट देखने के लिए मिलता है? क्योंकि एयरटेल क्लेम तो करता है कि हाँ अपने 5G को अनलिमिटेड देता है वो दो सौ उनतालीस रुपये के रिचार्ज में, लेकिन एयरटेल के मैक्सिमम रिचार्ज 5G users के लिए ही देखने के लिए मिलते हैं जो स्पेशली 5G network अभी यूज़ कर रहे हैं, कि वो 4G recharge महंगे महंगे करवाएं और एयरटेल को ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट देने की कोशिश करें। सबसे पहला रिचार्ज जो देखने के लिए मिलता है वो फोर्टी नाइन रुपीज़ का देखने के लिए मिलता है। एक दिन की वैलिडिटी दी गई है, अनलिमिटेड डेटा क्लेम करते हैं, लेकिन इसमें जो आपको total GB of data one day के लिए देखने के लिए मिलता है बीस जीबी कि आपको कोई बड़ा काम करना है तो आप कर सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगा तब आप पार्टिकुलर मैच देखने के लिए करवा रहे हैं तो इतना डेटा की रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई वैसे रिचार्ज करवाएं तो उसमें आपको ज़्यादा बेनिफिट देखने के लिए मिलेगा जो आपके प्लान के साथ वर्क करे। दूसरा रिचार्ज जो देखने के लिए मिलता है सेवेंटी नाइन रुपीज़ का देखने के लिए मिलता है। इसे रिपॉलिश किया गया है रिचार्ज को, ये पहले निन्यानवे रुपये में था, अब इसे दोबारा से रिपॉलिश करके सेवेंटी नाइन रुपीज़ में कन्वर्ट कर दिया है, जो कि दो दिन की वैलिडिटी के साथ आता है। अनलिमिटेड डेटा, मतलब पर डे आपको बीस जीबी डेटा मिलता है, मतलब दो दिन में आपको चालीस जीबी डेटा यूज करने के लिए मिलता है। या, लेकिन ये याद रखना है कि पर डे जो मिलेगा आपको बीस जीबी डेटा ही मिलेगा। तो निन्यानवे रुपये से सेवेंटी नाइन, क्योंकि हमने पहले भी इसकी बहुत आलोचना की थी कि इतना महंगा, मतलब आप सोचिए निन्यानवे रुपये पर डे के हिसाब से आपको रिचार्ज मिल रहा है, तो आप पंद्रह सौ रुपये खर्च सिर्फ डेटा डेटा के लिए कर रहे हैं, और उसके लिए नॉर्मली आपको कॉलिंग मैसेज के लिए अलग से रिचार्ज की रिक्वायरमेंट है। तो हमने ये भी कहा था कि एयरटेल को एयरटेल मतलब एटलीस्ट उसमें एक्स्ट्रीम प्ले देना चाहिए, ओटीटी बेनिफिट देना चाहिए, बट फाइनली अब सेवेंटी नाइन रुपीज़ में है, अब भी ज़्यादा है लेकिन कम से कम मिल रहा है आपको फाइव जी नेटवर्क पे, क्योंकि आप ये रिचार्ज करवाते हैं तो इसमें आपको फाइव जी बेनिफिट मिलता है, मतलब ये फाइव जी स्पीड पे भी वर्क करेगा फाइव जी नेटवर्क पे, और जो आप चालीस जी बी यूज़ करेंगे दो दिन में तो आपको फाइव जी स्पीड मिलेगी। सबसे अच्छी बात यह है। लेकिन बात करें हम इसमें जो आपको मतलब बात की जाए तो एयरटेल की तरफ से अच्छे ऑफर देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन जियो ने भी अभी रिसेंटली लॉन्च करे हैं जो वो मतलब बात की जाए तो सात सौ उनचास रुपये का, इसमें आपको सारी टेलीकॉम सर्विस मिलती है, डेटा हो गया, एक्स्ट्रा डेटा हो गया, अनलिमिटेड कॉल हो गई, मैसेज हो गई, सारी फैसिलिटी और Unlimited 5G Data भी इसमें मिलता है, लेकिन आप 5G नेटवर्क चला रहे हैं। फिर दो सौ बाईस रुपये का रिचार्ज देखने के लिए मिलता है, ये स्पेशली डेटा रिचार्ज है, मतलब आपको सिर्फ डेटा की फैसिलिटी मिलती है और कुछ नहीं। और जियो ने फोर्टी नाइन रुपीज़ का भी लॉन्च किया था, जिसमें कि एयरटेल से ज़्यादा डेटा वो आपको प्रोवाइड करवाता है, मतलब सारी बेनिफिट देखने के लिए मिलते हैं। लेकिन एक सबसे अच्छा बेनिफिट जो देखने के लिए मिलता है वो है जियो धन धनाधन ऑफर, क्योंकि अभी एक लिमिटेड टाइम पीरियड ऑफर चल रहा है जिसमें कि आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट देखने के लिए मिलता है। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। रेगुलर अपडेट के लिए एक चीज़ जरूर कहना चाहूँगा, क्योंकि अभी आप Jio AirFiber अपने घर में लगाते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। नॉर्मली आपको ये सारी फैसिलिटी मिलती है, सिर्फ पाँच सौ निन्यानवे रुपये से थर्टी एम बी पी एस से लेके वन जी बी पी एस तक का प्लान ले सकते हैं और इसमें आपको दो मंथ एक्स्ट्रा मिलते हैं। मतलब आप थर्टी एम बी पी एस का प्लान लेंगे तो शुरू के दो मंथ है उसमें आपको हंड्रेड एम बी पी एस की स्पीड मिलेगी। इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ से ही बुक कर सकते हैं, नहीं तो आपके लिए स्पेशल यहाँ पे लिंक आ रहा है, वहाँ पे भी क्लिक करके आप बुक कर सकते हैं और मैक्सिमम बेनिफिट ले सकते हैं, क्योंकि ये जियो धन धनाधन ऑफर दोबारा देखने के लिए नहीं मिलेगा या अगले साल आईपीएल में देखने के लिए मिलेगा। तो इसलिए लिमिटेड टाइम ऑफर है, अभी बुक कीजिए और एंजॉय कीजिए जियो के एयर फाइबर के साथ, वो भी आईपीएल का रोमांच और ज़्यादा बढ़ा देता है। इसमें वापस आते हैं टॉपिक पे, क्योंकि वीआई ने भी कुछ रिचार्ज लॉन्च करे हैं, लेकिन उसमें वो सिर्फ आपको ज़्यादा डेटा बेनिफिट दे रहा है, बाकी कोई ज़्यादा नहीं, क्योंकि ऑलरेडी लॉस में चल रहा है, तो ज़्यादा मतलब प्राइस डिस्काउंट देना वीआई के लिए थोड़ा सा मुश्किल है। तो वो आपको लॉन्ग टर्म रिचार्ज पे ऑफर दे रहा है, जिसमें कि इकतीस सौ निन्यानवे रुपये का रिचार्ज करवाते हैं तो इसमें आपको ओटीटी सभी कुछ मतलब सारी टेलीकॉम सर्विस मिलती है और इसमें आपको जी बी डेटा मिलता है। मतलब आप बत्तीस सौ रुपये खर्च कर रहे हैं तो आपको जी बी डेटा सिर्फ एक्स्ट्रा मिलता है। लेकिन बात करी जाए तो वीआई कहीं ना कहीं कोशिश कर रहा है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो ऑफर आप, आपको देखने के लिए मिलते हैं वीआई पे, वो पोस्टपेड यूज़र्स को देखने के लिए मिलते हैं, जिसमें कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट भी देखने के लिए मिलता है। एटलीस्ट बात करी जाए तो मैक्सिमम सारे ही टेलीकॉम ऑपरेटर्स आज की डेट में आपको आईपीएल सीजन में स्पेशली ज़्यादा से ज़्यादा डेटा ऑफर करते हैं। रीज़न ये है क्योंकि जियो सिनेमा पे चल रहा है तो जियो का दबदबा हमेशा ज़्यादा रहता है, तो इसलिए एयरटेल, वीआई और बीएसएनएल की बात नहीं करते, छोड़ो, तो वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा डेटा दे के एटलीस्ट अपने तरफ से ये कोशिश करते हैं कि हाँ हमारे तरफ से आपको बेस्ट टेलीकॉम सर्विस मिल रही है। तो एंजॉय है, क्योंकि अभी बात करी जाए तो ये अप्रैल तक ये ऑफर कंटिन्यू चलेंगे, तो अभी रिचार्ज करवाइए लॉन्ग टर्म के, जिसमें कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिल सके। ये वीडियो आपको अच्छी लगे रेगुलर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।